मैं हूं पंडित राघव राम पांडे और आपको आज हम बताएंगे कि मकर संक्रांति आखिर क्यों इतना महत्व रखती है। खास जुड़ी हुई जानकारी आप जानिए, सारी जानकारी हम आपको बताएंगे, पर हमारे साथ आप वीडियो में बने रहिए। जैसे आपको मालूम है कि हिंदू पंचांग के अनुसार चंद्रमा के दो पक्ष होते हैं। दो पक्ष कौन से होते हैं? शुक्ल पक्ष, कृष्ण पक्ष होते हैं। कृष्ण पक्ष जो होता है ये अंधेरा पक्ष भी इसे कहते हैं और दूसरा जो शुक्ल पक्ष होता है इसे उजाला पक्ष कहते हैं। उसी तरह से जब सूर्य भ्रमण करता है तो दो भागों में बंटता है, एक होता है दक्षिणायन और दूसरा है उत्तरायण। उत्तरायण सूर्य को सबसे शुभ माना जाता है। उत्तरायण जब सूर्य होता है सारा कार्य जो है हमारा शुभ होता है। मकर संक्रांति के दिन सूर्य जो है उत्तरायण में चले जाते हैं, अर्थात जब उत्तरायण की दिशा में सूर्य बढ़ना शुरू कर देते हैं तब इसमें छः महीने की अवधि तक ये जो है हमारे उत्तरायण सूर्य रहते हैं। इसी दिन से बसंत ऋतु की शुरुआत हो जाती है और नई फसलों की आने खुशी मनाई जाती है। खरीफ की फसलें कट जाती हैं और इस तरह से खुशहाली आती है। लोक संस्कृति के पर्व मकर संक्रांति के पर्व लोक आस्था संस्कृति से जुड़ा हुआ है और यह पर्व देश के अनेक राज्यों में, अलग-अलग राज्यों में अनेक अनेक नामों से इस त्यौहार को मनाया जाता है। जैसे उत्तर प्रदेश में इसे खिचड़ी कहते हैं, दक्षिण भारत में इसे पोंगल कहते हैं, गुजरात में उत्तरायण और जो है बंगाल में गंगा सागर मेला लगता है और पंजाब में लोहड़ी, आसाम में ये मांग बिहू कहते हैं, उड़ीसा में इसे भोगी नाम से प्रसिद्ध है। अब सूर्य देव की महत्वता क्या रहती है मकर संक्रांति में अगर हम प्रमुख रूप से देखें तो ये पर्व लोगों के सूर्य देव की उपासना इसमें क्यों करते हैं हम? अब प्रातःकाल क्या करना चाहिए हमारे को? प्रातःकाल हमारे को उठ करके सूर्य भगवान को जल से अर्घ देना चाहिए, जल से अर्घ देना चाहिए। ये नहीं कि जब यह मकर संक्रांति में हो तभी हमारे को सूर्य सब कुछ देता है। सूर्य जो है सभी ग्रहों का आत्मा है, इसलिए आपको चाहिए कि आप सुबेरे उठ करके स्नान ध्यान करके सूर्य भगवान को नमस्कार करें, जल दें, अर्घ दें। इससे क्या होता है कि आपकी जो है शारीरिक पीड़ा दूर हो जाती है, आपके किसी प्रकार का रोग व्याधि हो दूर हो जाती है। और जब भी संक्रांति आए तो ज़रूर ही देना चाहिए। मान्यता ऐसी है कि अगर जो इस दिन कोई दान करता है, मकर संक्रांति वाले दिन अगर कोई दान कर देता है, दान का महत्व बहुत ही फल देने वाला हो जाता है। कई गुना, हजारों लाखों गुना इसका फल जो है हमारे को मिलता है। मांगलिक कार्य की शुरुआत इसी दिन से किया जाता है। शादी ब्याह भी इसी दिन से शुरू हो जाते हैं, मुंडन, गृह प्रवेश और मांगलिक कार्य जो है शुरू हो जाते हैं। तो इस प्रकार से हमने जो है इसके बारे में बताया आपको कि मकर संक्रांति का महत्व क्या है। अगर हम ज्योतिष की बात करते हैं तो यह पर्व बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि सूर्य जो होते हैं धनु राशि से निकल करके मकर राशि में चले जाते हैं, दसवीं राशि में चले जाते हैं। मकर राशि में सूर्य गोचर होने के कारण इस पर्व को मकर संक्रांति कहते हैं। और ये सूर्य गोचर जब हो जाते हैं तो ज्योतिष की दृष्टि से बहुत ही शुभ दिन देने वाला हो जाता है, बहुत ही शुभ जो है हमारे लिए यह बन जाता है। तो इसलिए आपको इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। और मकर संक्रांति के दिन अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो आपको मिलेगा सौ गुना अधिक फल। कैसे आप ध्यान रख सकते हैं? आपको क्या करना है कि इस दिन दान का बहुत ही महत्व होता है। अगर आप कहीं गंगा स्नान के लिए अगर मकर संक्रांति वाले दिन चले जाते हैं तो आपको बहुत ही लाभ होने वाला है। अगर नहीं जा सकते हैं तो इस दिन घर पे ही आपको स्नान करना चाहिए। अगर आपके घर में गंगा जल है तो गंगा जल जरूर डाल करके स्नान करें। पवित्र नदियों का जल जो है बहुत ही शुभ माना गया है। और इस दिन थोड़ा सा क्या करना है, आपने चावल, उड़द की दाल लेकर के जो है तिल और ये सब चीज़ें जो है दान कर सकते हैं, उन्हीं वस्त्र दान कर सकते हैं। अगर इस प्रकार से कोई दान करता है तो इसका जो है सौ गुना फल मिलता है, क्योंकि माघ मासे महादेवे यो दास्यांति घृत कंबलम सा भुक्त्या सकलान भोगान अंते मोक्ष प्रगति थी। मतलब इस दिन अगर किसी भी गृहस्थ ब्राह्मण को भोजन करा दिया जाए या कोई सामग्री दे दी जाए या तीन पात्र दे दिए जाए, संभव हो तो यम रुद्र यम के नाम से गाय का दान किया जाए। अगर कुछ भी दान कर सकते हैं, अगर कुछ नहीं है तो केवल जो है आप जो भी आपकी श्रद्धा सामर्थ्य है दान करें, आपका कल्याण होगा। अधिक जानकारी के लिए हमारे Astro Raghav चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।